So finally दोस्तो Realme C53 को इंडिया में लॉंच करने वाला है Realme और यहाँ पर इसकी सारी डीटेल स्पैसिफिकेशन प्राइस निगल के आ चुकी है अलगि यह जो स्मार्टफोन है यह मलेशिया में लॉंच हो चुका है अब ग्लोगली यह जल्दी एविलेबल होने वाला है और आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ इसकी स्पैसिफिकेशन, प्राइस और लॉंचिंग डेट यहाँ पर यह जो फोन है इसका सारा लैंडिंग पेज फिल्प कार्ट पे आ चुका है वहाँ से भी जाकर आप सारी चीज़े देख सकते हैं पर सकते हैं इस स्मार्ट फोन के अंदर आपको दोस्तों 108 मेगा पिक्सल का कैमरा मिल जाता है अल्टरा स्लिम फोन है और ऐसी काफी अमेजिंग चीज़े हैं जो कि बजट रेंज स्मार्ट फोन के अंदर आपको रियल्मी तरफ से देखने को मिल जाएगी तो बात कर लेते हैं आज के फोन के बारे में रियल्मी C53 हाला कि इसके लुक्स और डिजाइन की बात की जाए दोस्तों तो ये बिल्कुल नार्जो N53 की तरह ही दिखता है जहाँ पर आपको कलर्स, सेल्फ डिजाइन वगर्र सब चीजे एक जैसी ही देखने को मिल जाएगी पूरा अल्टरा स्लिम, बॉक्सी डिजाइन सब चीजे देखने को मिलेगी लेकिन हम बात करेंगे रियल्मी C53 के बारे में जहाँ पर जो इसका डिजाइन है बैक साइड में वही आपको क्वार्ट कैमरा सेटप देखने को मिल जाएगा नीचे की तरफ आपको रियल्मी की ब्रैंडिंग देखने को मिल जाएगी कलर्स भी आपको सेम देखने को मिलेंगे नार्जो N53 में तो यह बिलकुल हुबाओ आईफोन जैसे दिखता है तो यहाँ पर बैक साइड में भी आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा और यहाँ पर हम बात करने थे हैं इसके डिस्प्ले की तो यहाँ पर आपको 6.7 इंच की full HD display देखने को मिल जाती है जहाँ पर आपको refresh rate 90Hz का देखने को मिलता है टस सेम्वलिंग रेट आपको 180Hz का देखने को मिल जाता है Peak brightness की बात किया है दोस्तो यहाँ पर आपको 6.158 की peak brightness देखने को मिल जाती है साथी में यहाँ पर आपको water drop notch देखने को मिलेगा पंच होल डिस्प्रेय नहीं होगा लेकिन जो आपका video experience है दोस्तों वो काफी बढ़िया रहने वाला है 90Hz refresh rate के साथ में जहाँ पर आप video content सो काफी अच्छी तरिके से enjoy कर पाएंगे तो कहीं पर भी ऐसा कोई problem नहीं होगा video देखने के time पे बात करें यहाँ पर इसके processor की दोस्तों तो यहाँ पर आपको ARM Mali G57 GPU देखने को मिलेगा जहाँ पर gaming वो गरें और काफी चीज़े अच्छी हो जाएगी साथ में की बताया जारा T612 भी processor देखने को मिल सकता है जो कि अभी confusion है कि इंडिया में कौन सा processor के साथ में launch होगा बात करें यहाँ पर slots की तो dual sim होगा साथ में आप यहाँ पर macro SD card भी लगा सकते हैं और यहाँ पर हम बात कर लें इसके RAM और storage की दोस्तों तो यहाँ पर आपको 6GB की RAM देखने को मिलेगी 128GB की inbuilt storage देखने को मिलेगी जो P LPDDR4X RAM को support करेगा दोस्तों यहाँ पर आपको internal up to 2 TV तक भी बढ़ा सकते हैं storage को साथ में हम बात करें यहाँ पर operating system की तो Android 13 out of the box देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको डिवाइस के साथ support करेगा बात करें यहाँ पर camera का apartment की दोस्तों तो यहाँ पर आपको back side में dual camera का setup देखने को मिलेगा front में आपको 8MP का देखने को मिलेगा back side में आपको 108MP या 50MP का camera हो सकता है लेकिन जो secondary camera है वो 2MP का एक sensor हो सकता है नीचे के तरह आपको USB Type-C, एक speaker grill और audio jack देखने को मिल जाएगा other switches की बात किया है दोस्तों तो यहाँ पर आपको GPS, NFC, Wi-Fi का support मिलेगा USB Type-C port जैसे के मैं आपको बताया है Bluetooth 5.0 connectivity मिलेगी साथ में 3.5 audio jack भी देखने को मिल जाएगा जो की बहुत इची चीज़ है और sensors की बात किया है दोस्तों, side mounted fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा जहाँ पर आप face unlock का feature भी देख सकते है, pattern lock का feature भी देख सकते है इस smartphone के weight की बात किया है दोस्तों, तो 182 grams का यह phone होगा और यहाँ पर जो thickness है इसकी, तो यहाँ पर आपको 7.49 mm की thickness देखने को मिल जाएगी जी हाँ, तो यह ultra slim smartphone बना गया है realme की तरफ से जहाँ पर आपको यह सारी amazing चीज़े एक ही phone के अंदर देखने को मिल जाएगी बात कर लेते हैं, यहाँ पर launching date और price की दोस्तों, तो 19 जुलाई को flip card पर launch होने वाला है 12 बज़े वहाँ से जाके आप इसे purchase कर सकते हैं, साथे में बात करें इसकी price की, तो मान के जिलिए 12 से 13000 के बीच में यह phone launch होगा, जहाँ पर आप card या credit card वगरे भी लगाते हैं, तो 1500 का discount आपको वैसे मिल जाएगा यह सारे overall चीज़े थी Realme C53 के बारे में, I hope आपको वीडियो काफी अच्छा लगोगा, अच्छा लगे तो चैनल को subscribe करें साथ में, वीडियो को like शे करना ना वोले, तब तक के लिए guys, thank you from Techtonics, take care, जैहिंद